Hi everybody, we have just received an update that I F S C A notification is out. तो इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं पहले कि इंपॉर्टेंट यहाँ पे इंफॉर्मेशन क्या क्या है। फॉर एग्जांपल, जो आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो रही है, तो ये डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होनी चाहिए अगर आप इसमें इंटरेस्ट इंटरेस्टेड हैं तो। सो एप्लीकेशन स्टार्ट होनी है ट्वेंटी एट्थ मार्च से और ये चलेगी till twenty first April. Exam की डेट अगर हम फेज़ वन की बात करें तो वो ये उन्होंने मेंशन कर रखा है कि मई लास्ट या जून में हो सकता है। अब मई में होने की पॉसिबिलिटी बहुत कम है क्योंकि आपको पता है सेबी भी लाइंड अप है, राइट। सो मई लास्ट में, मई लास्ट वीक में हो सकता है ये, या फिर जून में जब एक बार जनरल इलेक्शंस के रिजल्ट आ जाए तो मे बी उसके बाद ये हो सकता है। फिर भी आपको मान के चलना है कि मई लास्ट में एग्जाम होगा और उसी के अराउंड फिर आपकी तैयारी भी होनी चाहिए। और अगर हम फेज़ टू की बात करें तो अगर मई लास्ट में एग्जाम होता है फेज़ वन का, तो फिर ऐसा हो सकता है कि जून एंड में फेज़ टू हो जाए। अगर जून में फेज़ वन होता है तो फिर फेज़ टू आपका जुलाई में होगा और इंटरव्यू की डेट्स ये सब फिर बाद में आएंगी। उसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो ये, इनमें इस इंफॉर्मेशन के अराउंड बहुत सारा डाउट रहता है बच्चों का, और लास्ट ईयर मैंने मेल भी किया था I F S C को, तो वहाँ से उसकी I mean जो रिप्लाई उन्होंने भेजा तो उसके बाद ये चीज़ क्लियर हो गई कि आपका स्ट्रीम कुछ भी हो, ठीक है, कोई भी ग्रेजुएट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। और यहाँ पे जितने भी आपको सब्जेक्ट्स के नाम दिख रहे हैं, लास्ट में आपको ये भी दिखेगा कि बैचलर्स डिग्री इन लॉ और in any other discipline from a recognised university. तो ये जो यहाँ पे लिखा है इसी से क्लियर हो जाता है कि आपका सब्जेक्ट कोई भी हो, आप इसके लिए एलिजिबल हो। तो इस चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा डाउट नहीं होना चाहिए। लास्ट ईयर भी बहुत सारे बच्चों ने मेल भी किया था I F S C को और हमारे से भी पूछा था, तो उसका रिप्लाई यही है कि कोई भी ग्रेजुएट इसके लिए अप्लाई कर सकता है। अगर हम नंबर ऑफ सीट्स की बात करें यहाँ पे, तो टोटल यहाँ पे टेन सीट्स हैं, जिसमें लीगल स्ट्रीम का भी इंक्लूडेड है। जैसे इसी के ऊपर अगर आप देखो तो आपको यहाँ पे जस्ट अ मिनट, अगर आप इसके ऊपर देखो तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि out of ten posts, two posts are earmarked for legal stream and the remaining eight are for general stream, right. तो ये जो यहाँ पे अंडर सॉरी अनरिजर्व्ड में आपको यहाँ पे थ्री दिख रहा है, तो ऐसा हो सकता है कि इसमें से एक लीगल स्ट्रीम के लिए हो और दो जनरल स्ट्रीम के लिए हो। तो इसी तरह आपको ये देखते जाना है, इसमें से बाकी सारे फैक्ट्स भी आपको मिल जाएंगे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। लाइक सिलेबस की बात करें अगर हम, ठीक है, एज का भी आप यहाँ से देख लेना कि एज की क्राइटेरिया जो दे रखी है वो ये आ, कि जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए उनकी age as on February first तीस साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो फिर आप तो इसके लिए एलिजिबल हो।
ओके, अब आप देखो फेज़ वन का जो पेपर होगा, तो फेज़ वन को यहाँ पे टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया, paper one, paper two. Paper one में आपको पता है अच्छे से कि जो सेबी का पैटर्न है वही इसका भी होता है। पेपर टू में सेबी के बहुत सारे टॉपिक्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि कॉमर्स हो गया, उसके बाद accountancy, management, finance, costing, right. इसके अलावा कुछ कुछ और एडिशनल टॉपिक्स हैं जो आरबीआई फेज टू के लिए बहुत रिलेवेंट होते हैं, वो यहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगा। जैसे अगर हम बात करें फाइव ईयर प्लान्स, ठीक है, तो ये थोड़ा सा स्टैटिक टॉपिक हो गया, वो आपको यहाँ पे दिखेगा। उसके बाद ग्लोबल इकोनॉमी, फिर आप देखो यहाँ पे तो ई एस आई का जो पार्ट है इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, तो ये सब चीज़ें भी आपको देखने को मिल जाएंगी कहाँ पे, पेपर टू में ऑफ फेज वन। उसी तरह जो फेज टू होगा वहां पे फर्स्ट पेपर होना है डिस्क्रिप्टिव का, और पेपर टू के लिए I F S C A act, union budget, तो मतलब कि आरबीआई और सेबी को अगर आप मिक्स कर दो तो मोर और लेस वो आपके आईएफएससी का सिलेबस बन जाता है। बाकी जितने भी इसमें क्राइटेरिया हैं, ठीक है, जैसे कि शॉर्टलिस्ट करने के जो यहाँ पे शॉर्ट शॉर्टलिस्ट करने का जो यहाँ पे मेथड है, तो वो सेबी की तरह का ही है, और लास्ट ईयर आईएफएससी में भी ऐसे ही हुआ था। तो ये आप डिटेल में एक बार पीडीएफ रीड करना। बहुत जल्दी आ, मैं एक वीडियो लेके आऊँगा जिसमें वैसे आ, वैसे स्टूडेंट्स जिनको आरबीआई और सेबी दोनों देना है उनके लिए ये पेपर बहुत आइडियल है। अब I know कि वैकेंसीज बहुत कम है, इसकी वजह से हो सकता है कि आप थोड़ा सा डीमोटिवेट हो जाओ, लेकिन आप ऐसे सोच के देखो कि अगर आपको आरबीआई एंड सेबी दोनों देना है तो ये एग्जाम भी आपके लिए एक बहुत अच्छा टूल हो सकता है कि अगर आपने बहुत अच्छे से टॉपिक्स को कवर कर लिया तो इसमें तो चांसेस होगा ही होगा, लेकिन इसके अलावा भी ये आपके सेबी एंड आरबीआई दोनों के प्रिपरेशन को भी बूस्ट करने वाला है। तो अगर आप आरबीआई एंड सेबी दोनों दे रहे हैं उस केस में तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये एग्जाम भी आप जरूर दो, बट अगर आपको सिर्फ आरबीआई देना है तब हो सकता है कि आप थोड़े टाइम के लिए सोचो इसके ऊपर कि आपको ये एग्जाम अटेम्प्ट करना है या नहीं, ठीक है। बट वैसे बच्चे जिनको आरबीआई सेबी दोनों देना है उनके लिए मेरे हिसाब से ये मस्ट है, आपको ये अटेम्प्ट करना ही चाहिए। तो अभी के सेशन में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे ये सिलेबस को आपको कवर करना है, क्योंकि टाइम बहुत कम होगा इसके लिए भी। तो उस वीडियो में हम देख लेंगे कि जितना टाइम है हमारे पास उसमें कैसे टॉपिक्स को कवर करना है। Thanks for watching.